नमस्का विद्रो राष्टि आई की वृद्धिदर के बारे में देखा और उसमें आने वाली जो समझ्चा है है मरियादा है मुश्केली है उसके बारे में भी हम लोगोंने मतलब देख लिया अब जो आगे के मुद्दे के अंतरगत की बात कर रहा है मैं आर्थिक विकास के निर्देशांग की बात कर रहा था पहला निर्देशांग हमने पुरा कर लिया है के राष्टि आई की वृद्धिदर दूसरा निर्देशांग के प्रतिव्यक्ति आई की वृद्धिदर प्रतिव्यक्ति आई की वृद्धिदर का जो शब्द है आप लोग उससे बहुत पाएगा तो उसकी पुरिबाश आ जाएगी और सुत्र शायद मैं नहीं भूलू तो आप लोगों को याद है कि किसी देश की कूल आए को देश की कूल जन सिंख्या से भाग देने पर जो अनुपात हमें प्राप्त होता है उसे प्रति व्यक्ति आए कहते हैं पुनहिक बार कि देश की कूल आए को देश की कूल जन सिंख्या से भाग देने पर जो अनुपात प्राप्त होता है उसे प्रति व्यक्ति आए कहते हैं परिभाशा हुई उसका सुत्र सुत्र कैसे लेखोगे उपर कूल आए बट्टे में कूल जन सिंख्या बराबर प्रति व्यक्ति आए गुदार आप अपने मंद से लिख सकते हैं जैसे कि भारत की कुलाई 50,000 है और भारत की जन सेंख्या 5,000 है तो 50,000 को 5,000 से भागो के तो जो अनुपाद आपको मिलेगा वो आपकी प्रती व्यक्ति आए है पुदार लिखना जरूरी आपको मन पसंद कालफनी पुदार लिखने की चूटे तीसरा जो मुद्दा आप लोगों को तीन मुद्दे बने परिवाशा, सुत्र और पुदार चौथा मुद्दा ये ख्याल दिया किसने तो ये ख्याल आपको भी मालूम है कि ये आर्थिक विकास का उचीत मापदर्ण है उचीत मापदर्ण ये उसकी विशेष्टा है कि आर्थिक विकास को आज तक मापने का यदि उचीत मापदर्ण है तो हो है प्रतिव्यक्ति UNDP का पुरा नाम आपको मालूम है कि United National Development Program वगेरे परिवाशा, सुत्र, उदाहरन, विशेश्ता और ये ख्याल किसने दिया पांच मुद्दे हुए अब प्रतिव्यक्तियाई का संबन देश के आर्थिक विकास के साथ कैसा है तो किसी दा जैसा राष्टियाई का संबन देश वैसा प्रतिव्यक्तियाई का संबन देश की प्रतिव्यक्तियाई का संबन देश की प्रतिव्यक्तियाई हुची या अधिक तो देश का आर्थिक विकास भी हुचा और यदि देश की प्रतिव्यक्तियाई कम तो देश का आर प्रतिव्यक्ति आयाद है उसका प्रमाण में आप लोगों को बता दू डॉलर में आई का के नॉर्वे के आई कितनी है तो के 64,992 डॉलर अमेरिका के आई कितनी है तो के 52,946 डॉलर चीन के आई कितनी है तो के 12,546 डॉलर पारत के आई कितनी है तो के 5,497 डॉलर और पाकिस्तान के आई कितनी है तो के 4,866 डॉलर यह सब प्रतिव्यक्ति आये है व्रुद्धिदर की यदि में बात करÍू तीसरा कॉलम एक और बनाना, पहला कॉलम देश, दूसरा आय का प्रमाण और तीसरा व्रुद्धिदर, नौर्वे का प्रतिव्यक्ति आय का व्रुद्धिदर 1.1, अमेरिका का 1.6, चायिना का 6.7, भारत का 6.5, और पाकिस्तान का 2. पॉइंट छे तालिका बनाने के बाद आप लोगों को मन पसन उसका विश्लेशन करना है और विश्लेशन के बाद आप लोगों को उसके नीचे उसका निश्कर्ष लिखना है और जितने भी मुद्दे बता रहा हूँ मुद्दे नौट करते जाएगा क्योंकि जैसे ये होरेशन मेरा क्टम हो जो सकता है कि मैं आप लोगों को हुष नहीं कोई मुद्धों में से हम लोगों को प्रष्ण लिखने के लिए दू तो मुद्धे रफर किये हो गहे तो आप लोगों को replicate का जवाब लिखना भी सरल पड़ेगा और आप लोगों को मुद्दा साहिता भी करेगा धन्यवाद